एक जमाना था जब राजनीति समाज सेवा के लिए की जाती थी, लेकिन अब राजनीति कहीं ना कहीं एक व्यापार बनकर रह गई है। राजनीति के इस बदलते दौर में आज हम अपनी POLITICAL STORY में एक ऐसे नेता की बात कर रहे हैं जो चार बार सांसद रहे, केंद्रीय मंत्री रहे और संसद में तो आधा दर्जन से अधिक समितियों के सदस्य रहे, लेकिन उन्होंने अपना पूरा जीवन किराए के मकान में काटा और कभी एक स्कूटर तक नहीं खरीद पाए। जिंदगी भर रोडवेज की बसों में ही उन्होंने सफर किया। हम बात कर रहे हैं केंद्रीय मंत्री और गढ़वाल लोकसभा सीट से चार बार सांसद रहे भक्त दर्शन जी की। भक्त दर्शन जी का जन्म 12 फरवरी 1912 को उत्तर प्रदेश के बस्ती जिले के बांसी में हुआ था, लेकिन उनके पिता गोपाल सिंह रावत इस क्षेत्र में नायब तहसीलदार पद पर तैनात अवश्य थे, पर रहने वाले पौड़ी जिले के साबली क्षेत्र के भराड़ गांव के थे। इनकी प्रारंभिक शिक्षा पिता के साथ हुई, लेकिन हाई स्कूल और इंटर इन्होंने देहरादून के डीएवी कॉलेज से किया। बीए इन्होंने शांति निकेतन से किया और एमए राजनीति शास्त्र से इलाहाबाद विश्वविद्यालय से किया। आज़ादी के आंदोलन में हमेशा सक्रिय रहे और महात्मा गांधी से बेहद प्रभावित थे। उन्नीस सौ उनतीस में जब वो हाई स्कूल कर रहे थे तब लाहौर में कांग्रेस में शामिल हो गए। इसके बाद 1930 में नमक आंदोलन के दौरान गिरफ्तार हुए और पहले देहरादून और फिर आगरा जेल में बंद रहे। इसके बाद 1941, 1942, 1944 और उन्नीस सौ सैंतालीस में कई बार जेल भी गए। भक्त दर्शन एक पत्रकार भी थे। इन्होंने गर्देश, कर्मभूमि और दैनिक भारत जैसे समाचार पत्रों में संपादन का कार्य भी किया था। इसके अलावा वे साहित्यकार भी थे। सुमन स्मृति, गढ़वाल की दिवंगत विभूतियां, कलाविद, मुकंदीलाल बैरिस्टर, अमर सिंह रावत और उनके आविष्कार और स्वामी राम तीर्थ इनकी प्रमुख किताबें थीं। आज़ादी के बाद वे 1948 में गढ़वाल जिला परिषद के निर्विरोध अध्यक्ष बने और उन्नीस सौ उनचास से लेकर उन्नीस सौ बावन तक देहरादून और पौड़ी जिले के जिला नियोजन अधिकारी भी रहे। उन्नीस सौ बावन में देश में पहले लोकसभा चुनाव हुए तो उन्हें कांग्रेस ने गढ़वाल लोकसभा सीट से अपना प्रत्याशी बना दिया। उन्नीस सौ बावन का चुनाव जीतने के बाद वे उन्नीस सौ सत्तावन, उन्नीस सौ बासठ और उन्नीस सौ सड़सठ का लोकसभा चुनाव भी जीते। इस बीच में जवाहरलाल नेहरू, लाल बहादुर शास्त्री और indira gandhi के साथ मंत्रिमंडल में सदस्य भी रहे। केंद्रीय शिक्षा मंत्री रहते हुए पूरे देश में केंद्रीय विद्यालयों की स्थापना की और पूरे देश में हिंदी के विकास में इन्होंने प्रमुख योगदान दिया। इनके प्रयासों से ही केंद्रीय हिंदी निदेशालय की स्थापना भी हुई। इनका दक्षिण और पूर्वोत्तर राज्यों में हिंदी के प्रचार प्रसार में अद्वितीय योगदान रहा है। उत्तरकाशी में नेहरू पर्वतारोहण संस्थान खोलने का श्रेय भी इन्हीं को जाता है। उन्नीस सौ बहत्तर में इन्होंने सक्रिय राजनीति से खुद को किनारे कर दिया था। उसके बाद वे उन्नीस सौ इकहत्तर से लेकर उन्नीस सौ सतहत्तर तक कानपुर विश्वविद्यालय के कुलपति रहे। उन्नीस सौ अट्ठासी से उन्नीस सौ नब्बे तक उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान के उपाध्यक्ष रहे। इतना सब कुछ होने के बावजूद भी वे अपने लिए एक मकान तो दूर, एक कमरा तक नहीं बना पाए।
जिंदगी भर किराए के ही मकानों में रहे। यहाँ तक कि जब 30 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यानवे में उनकी मृत्यु हुई, तब भी वे देहरादून के चुखूवाला में किराए पर रहते थे। वरिष्ठ पत्रकार और इतिहासकार योगेश धस्माना बताते हैं कि वे हमेशा किराए के मकान में तो रहे ही, साथ ही वे अपने लिए कार तो दूर स्कूटर तक नहीं खरीद पाए। रोडवेज की बसों में ही सफर किया करते थे। बाद में गढ़वाल मोटर यूनियन ने उनसे किराया लेना भी बंद कर दिया था। भक्त दर्शन जी ने राजनीति में कभी भी परिवारवाद को बढ़ावा नहीं दिया। उनके चार बेटे और दो बेटियां थीं, लेकिन उन्होंने कभी उन्हें राजनीति में नहीं आने दिया। उन्नीस सौ बहत्तर में जब उन्होंने राजनीति से संन्यास लिया, तब उन्होंने सभी राजनेताओं से अपील भी की थी कि युवाओं को आगे आने दें और साठ साल की उम्र में स्वेच्छा से राजनीति छोड़ दें। indira gandhi ने तो उन्हें राजनीति में संन्यास लेने से रोकने की बहुत कोशिश भी की थी। उन्नीस सौ बयासी में जब गढ़वाल लोकसभा सीट पर उपचुनाव हुए थे और हेमवती नंदन बहुगुणा को हराने को लेकर indira gandhi की शाख दांव पर लगी थी, तब भक्त दर्शन ही थे जो उन्हें हरा सकते थे। indira gandhi ने उन्हें इस चुनाव में लड़ने के लिए मनाने का पूरा प्रयास भी किया, लेकिन वो माने नहीं। ऐसे विरले राजनेता शायद 1960 के दशक के बाद होने समाप्त हो गए हैं हमारे देश में, जो समाज सेवा के लिए ही राजनीति से जुड़ते थे और महत्वाकांक्षाओं को कभी अपने ऊपर हावी नहीं होने देते थे। जहां सांसद और विधायक अपने मात्र पाँच साल के कार्यकाल में करोड़ों की संपत्ति जोड़ देते हैं, वहीं भक्त दर्शन स्वर्ग भी सिधारे तो किराए के मकान पर। ऐसे नेताओं का ये देश सदैव ऋणी रहेगा। हम ऐसी ही रोचक POLITICAL STORIEZ आपके लिए लाते रहेंगे अपने इस कार्यक्रम में। तो अब जल्दी से Devbhoominews को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर अभी तक आपने नहीं किया है तो। बहुत धन्यवाद आपका।